Hello दोस्तों, my name is Shubham Soni, welcome to my channel DJ classes. आज मैं आपको कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी का जीवन परिचय बताऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जीवन परिचय। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी हिंदी के प्रमुख साहित्यकारों में से एक हैं, जिनकी रचनाओं का अध्ययन क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। प्रभाकर जी का जन्म सन 1906 ईस्वी में सहारनपुर स्थित देवबंद ग्राम में एक सामान्य ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित रमादत्त मिश्र था। एक एक पुरोहित ब्राह्मण थे तथा इनकी आजीविका पूजा पाठ करवाना था। इनके पिता बड़े ही सरल स्वभाव वाले व्यक्ति थे, जिसका प्रभाकर जी पर पूरा असर पड़ा, किंतु इनकी माता का स्वभाव अत्यंत कर्कश और उग्र था। इन्होंने अपने एक संस्मरण मेरे पिताजी में अपने माता पिता का परिचय देते हुए कहते हैं कि वे दूध मिश्री तो माँ लाल मिर्च। ये बचपन से ही बड़े कुशाग्र बुद्धि वाले थे। इन्होंने स्वाध्याय से ही हिंदी साहित्य का गहन अध्ययन किया तथा अपने अनेक रचनाओं द्वारा हिंदी साहित्य के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को यह महान आत्मा पंचतत्व में विलीन हो गई। प्रभाकर जी का साहित्यिक परिचय। प्रभाकर जी एक श्रेष्ठ साहित्यकार होने के साथ साथ एक सच्चे देशभक्त भी थे। इन्होंने अपने रचनाओं द्वारा लोगों को स्वतंत्रता के लिए जागरूक किया। स्वतंत्रता दिलाने में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इनकी रचनाओं में भावात्मक, विचारात्मक, व्याख्यात्मक, गवेषणात्मक, अलंकारिक आदि शैलियों का उचित उपयोग हुआ है। प्रभाकर जी की प्रमुख कृतियाँ। प्रभाकर जी की प्रमुख कृतियाँ कुछ इस प्रकार हैं। जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना, भूले बिसरे चेहरे, आकाश के तारे, धरती के फूल, दीप जले शंख बजे, बाजे पायलिया के घुंघरू इत्यादि। इसके अतिरिक्त प्रभाकर जी ने अनेकों रचनाओं का सृजन करके हिंदी साहित्य जगत में अपना महत्वपूर्ण स्थान स्थापित किया है। दोस्तों, यूपी बोर्ड 2023-24 का एग्ज़ाम फरवरी माह में होने की संभावना है, तो आप अभी से परीक्षा की तैयारी करना शुरू कर दीजिए। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Please like and share this video.